नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ श्रीका मैं रोत्रा IPL 2022 के 49 मुकाबले में Royal Challenges Bangalore और Chennai Super Kings एक दूसरे से भिढने को तयार है दोनों के बीच ये मुकाबला पुने के MCA Stadium में खेला जाएगा फैंस के बीच इस मुकाबले को लेकर काफी एकसाइटमेंट है देखिए रिपोर्ट IPL 2022 में अब Royal Challenges Bangalore और Chennai Super Kings एक बार फिर एक दूसरे के आवने सामने होंगे दोनों के बीच ये मुकाबला पुने के MCA Stadium में खेला जाएगा फिलाल अपने 10 में से 5 मुकाबले चीट कर Bangalore की टीम पॉइंट स्टेबल पर 5 में पायदान पर है वही अगर Chennai Super Kings की बात करें तो 9 में से 3 मुकाबले चीट कर 9 में पायदान पर काबिस है बहराल दोनों ही टीमों में धोरंदरों की भरमार है जहां एक तरफ Royal Challengers Bangalore में विरात कोहली और 5 ड्यूप प्लेसिस जैसे खिलाणी हैं तो वहीं Chennai Super Kings में भी MS Dhoni और रविंद जडेजर जैसे दिगस मौजूद हैं Royal Challengers Bangalore अपना पिछला मुकाबला हार कर मैदान में उतर रही है गुजरात के खिलाफ अपने पिछले मुकाबले में पहले बल्लेबाजी करते हुए Bangalore की टीम ने 170 रनों का स्कोर खड़ा किया लक्षी का पीछा करने उतरी गुजरात की टीम ने अपने 19 ओवर में जीत हासिल कर ली वही अगर चैन्नेई सूपर किंग्स की बात करें तो उसे हैदरबाद के खिलाफ अपने पिछले मुकाबले में 13 रनों की जीत मिली पहले बल्लेबाजी करते हुए चैन्ने की टीम ने 202 रनों का स्कोर खड़ा किया जिसे हैदरबाद की टीम हासिल करने में नाकाम्याब रही दोनों टीमों के धुरंदर इस मुकाबले में एक दूसरे से भिर्णे को पूरी तरह से तयार है अब फैन्स को इस बात का इंतिजार है कि कौन सी टीम इस मुकाबले को अपने नाम करने में काम्याब हो पाती है तो देखना दिल्चस्प होगा कि उन्ची आस्वा मुकाबला रॉयल चैन्रेंजर्स बैंगलोड जीती है यच्छे नई सूपर किंग्स इस सस्पेंस के बीच फैन्स भी काफी एक्साइटेड हैं अब इसका पता तो आने वाले समय में इविद चलेगा लेकिन तब तक के लिए आप देखता रहिए प्राइम टीवी